हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि हम सब जानते हैं कि मुंह की अच्छी देखभाल जीवन भर दांतों और मसूड़ों को स्वस्थ रखने में मदद करती है। तो आज हम आपको बताने वाले हैं ऐसे पांच तरीके जो दो हज़ार इक्कीस नए साल में आपको दांतों दाढ़ों की देखभाल करने में मदद करेगी। तो मेरा नाम है डॉक्टर हर्षित राठौर और आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Jain Tara dentist dental clinic Ratlam. तो आइए शुरू करते हैं।
Tip number one, soft toothbrushes are best.
हमें हमेशा नरम दांतों वाला ब्रश ही यूज करना चाहिए, सॉफ्ट टूथब्रश ही यूज करना चाहिए, क्योंकि हार्ड टूथब्रश दांतों को नुकसान पहुंचाता है, उससे दांत और दाढ़ घिस जाते हैं। अगर आप चाहें तो जिगजैग वाला टूथब्रश भी यूज कर सकते हैं, जिससे दांतों के बीच में अच्छे से सफाई बीच बीच में हो जाती है।
Tip number two, we should use dental floss correctly.
तो आज हम सीखेंगे डेंटल फ्लॉस यूज करने का सही तरीका। पंद्रह से बीस सेंटीमीटर लंबाई का डेंटल फ्लॉस लिया जाता है और उसको इस प्रकार से फिंगर्स, इंडेक्स फिंगर और थंब के बीच में रोल कर लिया जाता है। अब देखेंगे किस प्रकार ये किया जाता है। अब दांतों को फ्लॉस से पकड़कर ऊपर और नीचे किया जाता है और फिर आगे और पीछे इस प्रकार से ये क्लीन किया जाता है। दांतों और मसूड़ों के बीच में जगह होती है जिसे सल्कस कहते हैं, वहां पर जमा हुआ खाना और प्लाक फ्लॉस की मदद से आसानी से निकल जाता है। मसूड़े नीचे की तरफ सरकने से दांतों के बीच जगह बन जाती है। इस जगह में खाना व प्लाक जमा होने लगता है जो पूरी तरीके से टूथब्रश से साफ नहीं हो पाता। तब हम इस प्रोक्सा ब्रश का इस्तेमाल करते हैं। किस प्रकार हम इसको समझते हैं। दांतों के बीच की जगह इस प्रकार से दाढ़ों के बीच की जगह में फंसा हुआ खाना प्रोक्सा ब्रश को आगे पीछे करने से फंसा हुआ खाना निकल जाता है।
Tip number three, brush at least twice a day.
Brushing twice a day, हमें सुबह में और रात में दोनों समय ब्रश करना चाहिए। हम सभी लोग सुबह में तो ब्रश करते ही हैं, लेकिन रात में ब्रश करना भी उतना ही जरूरी है, क्योंकि खाने के कण दांतों में जाकर चिपक जाते हैं जो कि बाद में सड़न का कारण बनते हैं। हमें दो मिनट तक ब्रश करना चाहिए। हमारे ब्रश को हमें हर तीन महीने में बदल लेना चाहिए क्योंकि ब्रश के ब्रिसल्स खराब हो जाते हैं। इसके अलावा हम माउथ वॉश भी यूज कर सकते हैं।
तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं ब्रशिंग करने का सही तरीका। यह तकनीक, यह है एक डेंटल मॉडल, इस पे हम समझेंगे इस ब्रश के माध्यम से कि इस तकनीक में यह तकनीक पीछे के दांतों से शुरू की जाती है। इसमें ब्रश को पैंतालीस डिग्री एंगुलेशन में रखकर हल्का सा दबाव देकर ब्रश को आगे और पीछे की तरफ घुमाया जाता है। थोड़ा बहुत सर्कुलर मोशन भी फॉलो किया जाता है। इस तकनीक में तीन से चार दांत एक बार में कवर होते हैं और फिर उसके बाद में आप ऊपर के दांतों के लिए डाउनवर्ड स्ट्रोक दिया जाता है। उसके बाद अगले तीन से चार दांतों की क्लीनिंग इसी प्रकार से की जाती है। यही तरीका नीचे के दांतों की सफाई में भी यूज़ किया जाता है। इसमें हमें ध्यान देना है, दांतों और मसूड़ों के बीच में एक लाइन होती है, इसको गम लाइन कहते हैं। तो ब्रश का एंगुलेशन पैंतालीस डिग्री एंगुलेशन पर रहना चाहिए, इस प्रकार से कि इसके आधे ब्रिसल्स दाढ़ों पर रहते हैं और आधे ब्रिसल्स मसूड़ों पर गम लाइन पर रहते हैं। इस प्रकार से इसको ब्रश को रखा जाता है। नीचे के दांतों में अपवर्ड स्ट्रोक लगाया जाता है। आगे के दांतों के लिए इस प्रकार ब्रशिंग की जाती है। इसी प्रकार वर्टिकल तरीके से नीचे के दांतों में ब्रशिंग की जाती है। इसके बाद में जीवान की सफाई भी पीछे से आगे की तरफ की जाती है। इसके बाद में दाढ़ों के चबाने वाली सतह पर भी ब्रशिंग की जाती है। आगे और पीछे इस प्रकार से इसको घुमाया जाता है। आप बाद में इस तरीके से भी क्लीनिंग कर सकते हैं। यह तकनीक बहुत ही अच्छी तकनीक है जिससे जो दांतों की सफाई करने में बहुत ही कारगर साबित होती है।
Tip number four, try to stop smoking.
We should not smoke. हमें स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए क्योंकि स्मोकिंग दांतों और मसूड़ों की हेल्थ पर बहुत बुरा प्रभाव दिखाता है। यह मसूड़े के इन्फेक्शन का कारण, गम डिजीज का कारण बन जाता है और भी गंभीर बीमारियां कर सकता है। We should not smoke.
And the final tip, see your dentist twice a year.
See dentist twice a year. हमें साल में दो बार डेंटिस्ट को विजिट करना चाहिए। इससे दांतों की बीमारी को आगे बढ़ने से रोका जा सकता है।
So please remember these five dental tips.
अगर आपको दांतों से दाढ़ों से संबंधित कोई जानकारी लेना हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर टाइप कर सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.
Subscribe, like and share. Thank you.